Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। जैसा कि हमने कल फर्स्ट shaloka किया था और उसमें बताया था कि धृतराष्ट्र कैसे डाउट और टेंशन में है कि उसके बेटों ने क्या किया और पांडु के पुत्रों का क्या हुआ। इसी में पता लग रहा है कि वो चाहता था कि मेरे बेटे जिए, मेरे बेटे अच्छे तरीके से युद्ध को जीते और पांडु के पुत्रों का क्या हाल हुआ होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो चलिए आज हम फिर से एक बार फिर चलते हैं ठीक पाँच हज़ार साल पहले महाभारत के युद्ध के मैदान में, जहाँ पर सारे राजा अपनी अपनी सेना के साथ युद्ध में तैयार खड़े हैं और ये सारा दृश्य संजय धृतराष्ट्र को बता रहा है। चलिए अब सेकंड shaloka शुरू करते हैं। संजय उवाच दृष्ट्वा तु पांडवनीकं व्यूढं दुर्योधनस्तदा आचार्यम् उपसंगम्य राजा वचनम अब्रवीत। यानी कि अनुवाद, संजय ने कहा, हे राजन, पांडुपुत्रों द्वारा सेना की व्यूह रचना देखकर राजा दुर्योधन अपने गुरु के पास गया और उसने ये शब्द कहे। अब ये जैसा कि पहले ही हमें पता है कि धृतराष्ट्र जन्म से अंधा था, लेकिन उसके पुत्र धर्म के मामले में भी अंधे थे। उन्हें ये ट्रस्ट था कि वे पांडुपुत्रों के साथ कभी भी समझौता नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पांचों पांडव जन्म से ही पवित्र थे। दुर्योधन ने जब पांडवों की सेना को देखा तो एक पल के लिए वो भी डर गया। उसे अपने ऊपर डाउट हो गया कि क्या वो जीत पाएगा, लेकिन उसके साथ देने साथ देने वाले भी कहीं डर ना जाएं, इसी चक्कर में वो अपने गुरु द्रोण के पास गया और उन्हें सारी सिचुएशन को बताया। इवन इस shaloka में उसे राजा बोला गया है, तब भी वह गुरु द्रोण के पास गया और उसे सारा हाल बताया, क्योंकि वो डर रहा था। लेकिन इसमें दुर्योधन का एटीट्यूड उसका डर शो कर रहा था, लेकिन वो एटीट्यूड के अंदर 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 से डर रहा था, उसके फेस एक्सप्रेशन में डर साफ साफ शो हो रहा था कि वो पांडुपुत्र और उनकी सेना को देखकर डर चुका था कि कहीं वो हार तो नहीं जाएगा। चलिए ये shaloka आज का ख़त्म हुआ और अब से कुछ नया करते हैं। अब हम एक नया रोज़ एक काम करेंगे। सबसे पहले ये आज का विजडम बाइट वन ये है कि जब भी हमें कोई भी कोई भी डर सताए या कोई भी मुश्किल हो या कभी भी मन में कोई डाउट हो, तो उसी पल हमें कृष्ण को याद करना है, उसी पल, और निर्भय होकर जीना है और कृष्ण को बोलना है, कृष्ण आप हमारे साथ हो तो बस अब हमें किसी चीज़ का डर नहीं है। और Bhagavad Geeta एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें हमारी मुश्किलें रूपी ताले की सोल्यूशन रूपी सारी चाबियां छुपी हुई हैं, ढेरों सारी चाबियां, लेकिन बस हमें ढूंढनी पड़ेंगी कि वो कैसे मिलेंगी। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको लगे कि मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी जा रही है, आपको समझ में आ रही है Bhagavad Geeta, तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Hare krishna, राधे राधे, जय श्रील प्रभुपाद।